बहुत दिन हो गए थे हमें कढ़ी बनाए हुए, तो हमारे हस्बैंड ने बोले कि आज कढ़ी बनाओ। तो मैंने पूछा कि क्या बनाऊँ, कौन सी कढ़ी बनाऊँ? तो उन्होंने बोला कि हरी सब्जियों वाली कढ़ी बनाओ, बहुत ही टेस्टी बनाती हो, एक बार ज़रूर बनाओ और अपना वीडियो यूट्यूब पर ज़रूर शेयर करो। तो मैंने आज आप लोगों को यह वीडियो शेयर किया है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन लेंगे, फिर इसमें एक कटोरी, छोटी कटोरी से दही डालेंगे, चार चम्मच बेसन डालेंगे। इसे बिसक बिस्कर या मथनी के सहारे अच्छा से घोल लेंगे। घोल में किसी प्रकार का लम्स या गुठली नहीं होना चाहिए। जब अच्छा से घोल देंगे तब इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और तीन गिलास पानी डालेंगे और विस्कर या मथनी के सहारे से अच्छा से घोल लेंगे। जब बेसन अच्छा से घुल जाए तब इसमें ढक्कन लगाकर कुछ देर के लिए इसी तरह छोड़ देंगे। पाँच Bhindi लेंगे, फिर इसके जो डंठल के पीछे वाले भाग को काट लेंगे और फिर आगे वाला नुकीला भाग को काट लेंगे हल्का सा और Bhindi में एक कट लगा देंगे। अगर आपकी Bhindi बड़ी है तो उसमें दो कट लगाइए। इसी तरह सारे Bhindi को काट लेंगे। फिर एक लौकी लेंगे, लौकी को भी हम आधा काट लेंगे और आधा जो है पार्ट इसको अलग रख देंगे और आधे भाग को इसे छील लेंगे। छीलने के बाद में इसे अच्छी तरह से हम धो लेंगे। धोने के बाद में पीछे वाले भाग को हल्का काट लेंगे और फिर इसके मोटे-मोटे पीसेस काट लेंगे। इसी तरह सारे लौकी को मोटे-मोटे भाग में काट लेंगे। देखिए इतना मोटा काटना है। फिर दो टमाटर लेंगे, इसे भी अच्छी तरह से धो लेंगे। धोने के बाद में टमाटर को भी हम मोटे मोटे भाग में काट लेंगे। फिर पांच हरी मिर्ची लेंगे, हरी मिर्ची में बीच से चीरा लगा लेंगे। इसी तरह सारे हरी मिर्ची में चीरा लगा लेना है। जब सारे सब्जियां कट जाए तब इसे साइड में रख दीजिए। फिर कढ़ाई को गरम कीजिए। कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालिए। तेल को अच्छी तरह गर्म होने दीजिए। जब तेल गर्म हो जाए तब एक पिंच Hing डालिए, आधा छोटा चम्मच Methi दाना डालिए, आधा छोटा चम्मच राई दाना, आधा छोटा चम्मच Jira और दस काली मिर्च, दो लाल खड़ी मिर्च और दस Kadhi pata डालेंगे और इसे मीडियम आंच पर चटकने देंगे।
जब सारे फोरन चटक जाए, तब इसमें हम लौकी डालेंगे। फिर हरी मिर्ची कटी हुई और सबको अच्छा से मिला लेंगे। फिर कटा हुआ टमाटर डालेंगे। फिर इसे भी चला लेंगे। फिर भिंडी डालेंगे और इसे भी चला लेंगे। फिर इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। ज़्यादा नमक मत डालिएगा क्योंकि हम बेसन वाले घोल में नमक डाले हैं। फिर इसे आप चला लीजिए। चलाने के बाद में कुछ देर इसी तरह भून लीजिए खुला सब्जियों को। फिर इसमें हम आधा छोटा कटोरी पानी डालेंगे और सब्जियों को अच्छा से मिला लेंगे। कढ़ाई को हम थाली से ढक देंगे और थाली में एक कटोरी, छोटी कटोरी पानी डालेंगे और सब्जियों को सॉफ्ट होने तक मीडियम आंच पर चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे। देखिए, चार से पाँच मिनट के बाद में हम थाली हटाए हैं, तब इसमें बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे और सबको अच्छा से मिला लेंगे। सब्जियों को चेक करिए, देखिए लौकी हमारी सॉफ्ट हो गई है। तब इसमें हम बेसन वाला घोल डाल देंगे और थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे और सबको अच्छा से मिला लेंगे। इसे डायरेक्ट मीडियम आंच पर लगातार चलाते हुए उबाल आने तक पकाना है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। और आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे फॉलो कीजिए। देखिए हमारी कढ़ी में उबाल आ गया है। आप इसी तरह दो से तीन मिनट तक कढ़ी को अच्छा से उबाल, उबालिए ताकि सारी सब्जियों का फ्लेवर कढ़ी में अच्छा से समा सके। फिर इसके ऊपर से ढेर सारा धनिया पत्ता डालेंगे और फिर से हम चला देंगे। फिर गैस को हम बंद कर देंगे और ढक्कन से ढककर कुछ देर इसी तरह छोड़ देंगे।
कुछ देर के बाद में ढक्कन हटाइए और एक कलछी में एक चम्मच तेल डालिए। तेल गरम हो जाने के बाद में आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच Lal mirchi powder डालिए, अच्छा से मिलाइए और बेसन में बेसन में नहीं मतलब कि कढ़ी में डाल दीजिए, सॉरी, और सबको अच्छा से मिला लीजिए। ये ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो डाल सकते हैं, नहीं तो नहीं डाल सकते हैं। फिर ऊपर से ढेर सारा धनिया पत्ता का गार्निश कर लीजिए और इसे गरम-गरम चावल, रोटी, पूड़ी के साथ खाइए और अपना प्यारा प्यारा कमेंट मुझे शेयर कीजिए ताकि हमारी यह वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.